बच्चों, मैं रागिनी राय आज आपको कक्षा नौ के पाठ्य पुस्तक स्पर्श से संत रैदास के पद पढ़ाने जा रही हूँ। तो आइए सबसे पहले रैदास के जीवन परिचय पर प्रकाश डालते हैं। रैदास, जिन्हें हम संत रविदास के नाम से भी जानते हैं। संत रविदास का जन्म सन तेरह सौ अट्ठासी ईस्वी में एवं इनकी मृत्यु सन 1518 में बनारस में ही हुई थी। संत रविदास एक निम्न कुल में उत्पन्न होने वाले व्यक्ति थे। संत रविदास का पेशा अथवा व्यवसाय जूते चप्पल बनाने का था, परंतु इनकी ख्याति बहुत दूर दूर तक फैली थी और इस ख्याति से प्रभावित होकर सिकंदर लोदी ने इन्हें दिल्ली आने का निमंत्रण भेजा था। मध्ययुगीन साधकों में रैदास का विशिष्ट स्थान है। मूर्ति पूजा, तीर्थ यात्रा जैसे दिखावे रैदास को बिल्कुल पसंद न थे। वह व्यक्ति की आंतरिक भावनाओं और आपसी भाईचारे को ही सच्चा धर्म मानते थे। अब आइए साहित्यिक परिचय देखते हैं। रैदास ने अपनी रचनाओं में सरल, व्यवहारिक ब्रज भाषा का प्रयोग किया है, जिसमें अवधी, राजस्थानी, खड़ी बोली और उर्दू फारसी के शब्द भी देखने को मिलते हैं। इनकी भाषा सरल व सहज थी, जो आम जनमानस को समझ में आ जाती थी। रैदास को उपमा और रूपक अलंकार बहुत प्रिय थे, अर्थात इनके पदों में, इनकी रचनाओं में उपमा और रूपक अलंकार की बहुलता है। इनकी रचनाओं में आत्मनिवेदन, दैन्य भाव और सहज भक्ति पाठक के हृदय को प्रभावित करने वाली होती है। रैदास के चालीस पद सिखों के पवित्र धर्म ग्रंथ गुरु ग्रंथ साहब में भी सम्मिलित किए गए हैं। अब आइए पाठ परिचय देखते हैं। प्रस्तुत पाठ में रैदास के दो पद हैं, जिन्हें आज हम यहाँ पढ़ेंगे। पहले पद में रैदास जी कहते हैं कि भगवान, अब आपके नाम की रट लग गई है जो नहीं छूटने वाली है।
और दूसरे पद में कहते हैं कि भगवान, आपका स्वभाव इतना उदार, कृपालु और समदर्शी है जो निम्न कुल के भक्तों को भी सहज भाव से अपना लेता है और समाज में भी सम्मान दिलाता है। अब आइए रैदास के पदों की व्याख्या करते हैं। पहले पद में कहते हैं, अब कैसे छूटे राम नाम रट लागी, प्रभु जी तुम चंदन हम पानी, जाकी अंग अंग बास समानी, प्रभु जी तुम घन बन हम मोरा, जैसे चितवत चंद चकोरा, प्रभु जी तुम दीपक हम बाती, जाकी ज्योति बरै दिन राती, प्रभु जी तुम मोती हम धागा, जैसे सो नहीं मिलत सुहागा, प्रभु जी तुम स्वामी हम दासा, ऐसी भक्ति करे रैदासा। तो इन पदों में कहते हैं रैदास जी कि अब कैसे छूटे राम नाम रट लागी। अब प्रभु आपके नाम की जो रट लग गई है वो छूटने वाली नहीं है। आपका नाम मेरे तन मन में बस गया है। ये जो आदत आपके सुमिरन की पड़ी है ना, वो अब जाने वाली नहीं है। फिर आगे कहते हैं, प्रभु जी तुम चंदन हम पानी, जाकी अंग अंग बास समानी। फिर वो अपने भगवान को कहते हैं कि हे भगवान, यदि आप चंदन हैं तो मैं वह जल हूँ जिसमें आपकी खुशबू समाहित हो गई है, अर्थात आपकी भक्ति मेरे रोम रोम में बस गई है। आगे कहते हैं, प्रभु जी तुम घन बन हम मोरा, जैसे चितवत चंद चकोरा। भगवान, यदि आप आकाश में छाए हुए वह काले बादल हैं जिन्हें देखकर वह मोर नृत्य करने लगता है, तो वह मोर मैं हूँ। आगे कहते हैं, यदि आप चांद हैं भगवान तो मैं चकोर हूँ जो आपको एक टक देखकर खुश होता रहता है। आगे कहते हैं, प्रभु जी तुम दीपक हम बाती, जाकी ज्योति बरै दिन राती। फिर आगे कहते हैं वो अपने भगवान से कि प्रभु जी आप दीपक और मैं बाती हूँ जो आपकी शरण में आकर ही समस्त संसार को रोशनी दे पा रहा है। और फिर रैदास जी कहते हैं, प्रभु जी तुम मोती हम धागा, जैसे सो नहीं मिलत सुहागा।
आगे कहते हैं कि भगवान, आप माला का मोती हो और मैं वह धागा हूँ जो आपको अपने में समाहित करके प्रसन्न हो रहा हूँ, खुश हो रहा हूँ आपको पा करके, धन्य धन्य हो रहा हूँ। फिर कहते हैं, जैसे सोना ही मिलत सुहागा, आप वह सुहागा हो जिसमें सोना मिलकर के और शुद्ध हो जाता है और निर्मल हो जाता है और शीतल हो जाता है। प्रभु जी, तुम स्वामी हम दासा, ऐसी भक्ति करे रैदासा। प्रभु जी, आप मेरे स्वामी हो और मैं आपका भक्त हूँ और मैं जीवन पर्यंत इसी ऐसी ही भक्ति का इच्छुक हूँ। मैं ऐसी ही भक्ति करना चाहता हूँ कि मैं जीवन भर आपका दास बनकर के आपके चरणों में रह सकूँ। अब आइए अब आइए दूसरे पद की ओर चलते हैं। ऐसी लाल तुझ बिन कौन करे, गरीब निवाज गुसैया मेरा माथे छत्रु धरे। जाकी छोती जगत कौ लागै, तापर तू ही ढरै। नीचहु ऊंच करै मेरा गोविंदो, काहू ते न डरै। नामदेव कबीरु त्रिलोचनु सधना सैनु तरै। कही रविदास सुनहु रे संतहु, हरि जीव ते सभय सरै। इन पदों में रैदास जी कहते हैं, ऐसी लाल तुझ बिन कौन करे, ऐसी कृपा आप बिन भगवन मुझ पर कौन करेगा। आगे कहते हैं, गरीब निवाज गुसैया मेरा माथे छत्र धरे। आप इतने दयालु हैं, इतने कृपालु हैं कि मुझ जैसे गरीब अर्थात नीच कुल में जन्मे व्यक्ति पर भी अपनी कृपा दृष्टि अर्थात अपनी छाया बनाए हुए हैं। जाकी छोती जगत कऊ लागै, तापर तू ही ढरे। जिसका जिसका स्पर्श उच्च वर्ग को मलिन कर देता है, अशुद्ध कर देता है, ऐसे नीच कुल के व्यक्ति पर आप अपनी अनुकंपा, अपनी कृपा, अपना स्नेह बनाए रहते हैं। आगे कहते हैं, नीचहु ऊंच करे मेरा गोबिंदो, काहू ते न डरे। आप ही हैं जो मुझ जैसे नीच कुल कुल में जन्मे व्यक्ति पर भी अपनी कृपा बनाए हुए हैं और उसे ऊँचा स्थान प्रदान कर रहे हैं। और ऐसा करने में आपको किसी का डर नहीं है, किसी का भय नहीं है। रैदास जी कहते हैं, नामदेव कबीर तिलोचन सदना सैन उतरे। कहते हैं रैदास जी कि उच्च वर्ग का व्यक्ति हो अथवा निम्न वर्ग का व्यक्ति हो, आपकी शरण में आया प्रत्येक व्यक्ति आ, आपकी शरण में आकर तर जाता है। आप उसका कल्याण करते हैं, चाहे वह नामदेव हो, कबीर हो, तिलोचन हो अथवा सधना जैसे व्यक्ति हो, आप सबका कल्याण करने वाले हैं, सबको, सबका उद्धार करने वाले हैं। कही रविदास सुनहुरे संत हूँ, हरि जीव ते सभय सरे। और अंत में रविदास जी कहते हैं कि भगवान, संसार में आपकी भक्ति करने वाले व्यक्ति संसार के माया मोह रूपी बंधनों से मुक्त हो जाते हैं, यह भव सागर पार कर जाते हैं। तो आज मैं उम्मीद करती हूँ बच्चों कि आपको यह दोनों पद समझ में आ गए होंगे। अब आज के लिए इतना ही। धन्यवाद।